Hello students, welcome back to the same platform begin then. और आज हम बात करने वाले हैं सेकंड ईयर physics, ओके? और सेकंड ईयर physics के अंदर मैं स्टार्ट कर रहा हूं चैप्टर नंबर 12। The name of the chapter number 12 is electrostatic. Alright guys, चलिए शुरू करते हैं चैप्टर नंबर 12 जिसका नाम है Electrostatic. Electrostatic के बारे में सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि Electrostatic के अंदर हम क्या स्टडी करने वाले हैं। हम बात करेंगे इलेक्ट्रो डिफाइन करता है चार्जेस को, यानी आप कह सकते हो किसी हद तक इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है, क्योंकि एग्जैक्टली चार्ज पर ही जब नेगेटिव साइन आ जाता है तो उसे हम इलेक्ट्रॉन का नाम देते हैं, और जब उस पर पॉजिटिव साइन आ जाता है तो उसे हम प्रोटॉन का नाम देते हैं। तो यहां पर हम साइन की बात नहीं कर रहे, फिलहाल हम ये समझ लेते हैं कि electro means charge, electro means charge, और स्टैटिक, स्टैटिक का मतलब होता है, स्टैटिक का मतलब होता है बेटा स्टेट ऑफ रेस्ट की हालत में, यानी स्टेट ऑफ रेस्ट। तो यहां पर हम चार्जेस को लेकर स्टडी करने वाले हैं जो कि एट रेस्ट होंगे, जो कि रुकी हुई हालत में होंगे, और उस पर डिफरेंट एक्सपेरिमेंट्स किए गए और वो सारे शामिल किए गए आपके चैप्टर नंबर 12 Electrostatic के अंदर, जिसकी स्टडी हम करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम Electrostatic की डेफिनेशन से शुरू कर रहे हैं, ठीक है। तो यहां पर मैंने सिंपली हेडिंग डाल दी है डेफिनेशन की। पहले ये समझ लें कि एग्जैक्टली क्योंकि ये physics का पार्ट है तो उसका मतलब ये physics की एक शाख होगी। It is the branch of physics, ठीक है। Electrostatic एक ब्रांच है physics की जिसमें हम स्टडी करते हैं, that deals with the study of electric charges, लिख लेते हैं इसे, ठीक है, that deals with the study of electric charges at rest, ठीक है। तो ये वही बात थी जो मैंने एग्जैक्टली स्टार्ट में बताया आपको कि यहां पर हम चार्जेस की स्टडी करेंगे जो कि स्टेट ऑफ रेस्ट की हालत में होगी, और यहां वाज़े क्लियर हो गया होगा आपको कि it is the branch of physics that deals with the study of electric charges at rest. यहां पर हम इलेक्ट्रिक चार्जेस के बारे में स्टडी करेंगे जो कि रेस्ट की हालत में होते हैं, और इस ब्रांच को हम नाम देते हैं Electrostatic, ठीक है। अब दूसरी बात जो समझने की है वो ये है कि चार्ज क्या होता है। Any materialistic body, any materialistic body having negligible dimension. बड़े मुश्किल वर्ड्स लग रहे हैं, कोई बात नहीं, अभी समझ लेते हैं। देखें, यहां कहा गया कि चार्ज एक मटेरियलिस्टिक बॉडी है। मटेरियलिस्टिक बॉडी का मतलब होता है कि चार्ज कंडक्ट करते हैं इलेक्ट्रिसिटी को, या चार्जेस सोर्स होते हैं इलेक्ट्रिसिटी के प्रोड्यूस होने के लिए, ठीक है। और एक बॉडी है materialistic body having negligible dimension. Negligible dimension का मतलब ये हुआ कि मैंने कभी नहीं देखा चार्ज को, एग्जैक्टली आपने भी कभी नहीं देखा होगा। तो एक ऐसी डायमेंशन है जो कि एग्जिस्ट तो करती है बट मैंने और आपने कहीं नहीं देखा, तो इसका मतलब ये हुआ कि नेग्लिजिबल है उसकी डायमेंशन, जो कि नेकेड आई से नहीं देखी जा सकती, ठीक है। अच्छा, उसके बाद हम आते हैं कि चार्जेस जो होते हैं वो कितनी तरह के हो सकते हैं। चार्जेस हमारे पास दो तरह के हो सकते हैं। एक हम ले लेते हैं Q, अब इसको कैपिटल Q से रिप्रेजेंट भी किया जाता है, स्मॉल q से भी रिप्रेजेंट किया जाता है, तो इस बात से परेशान मत होइएगा। Q के ऊपर अगर पॉजिटिव चार्ज आएगा तो ये कहलाएगा प्रोटॉन, और अगर इसी चार्ज के सिंबल के ऊपर नेगेटिव चार्ज आएगा तो आप इसे नाम दोगे इलेक्ट्रॉन का, ठीक है। यहां पर समझना यह जरूरी है कि पॉजिटिव के लगने से चार्ज को नाम दिया जाता है प्रोटॉन का, और नेगेटिव साइन के लगने से आप इसी चार्ज को नाम देते हो इलेक्ट्रॉन का। ये इसकी डायरेक्शन को आ, समझने में हमारे लिए हेल्पफुल होते हैं जब हम पॉजिटिव और नेगेटिव साइन की बात करें, ठीक है। वो किस तरह, इसको थोड़ा सा और आगे डिस्कस कर लेते हैं यहां पर, ठीक है। देखें भाई, अगर दो सिमिलर चार्जेस हों, दो सिमिलर चार्जेस का मतलब क्या होता है, यानी दो ऐसे चार्जेस जो कि दोनों ही पॉजिटिव हों, या दो ऐसे चार्जेस जो कि दोनों ही नेगेटिव हों, तो यहां पर क्या होगा, जब दो सिमिलर चार्जेस होंगे और दोनों एक दूसरे के करीब रखे जाएं या एक दूसरे एक ऐसे मीडियम में हो जहां पर ये दोनों चार्जेस मौजूद हों, तो क्या होगा, इनके दरमियान जो फोर्स होगी उस फोर्स को हम कहेंगे ये फोर्स अट्रैक्टिव होगी या repulsive. Any guesses? What do you think? Right, बिल्कुल सही सोच रहे हैं कि जहां पर हमारे पास सिमिलर चार्जेस होते हैं, यानी सेम साइन के चार्जेस होते हैं, जिसको आप लाइक चार्जेस भी कह सकते हो, सिमिलर चार्जेस भी कह सकते हो, तो इनके दरमियान जो फोर्स होगी वो रिपल्सिव होगी। और ये एक हकीकत है, एक ही क्लास में दो पढ़ने वाले बच्चे कभी भी एक दूसरे को बर्दाश्त नहीं करते। जहां पर सिमिलर साइंस होती हैं तो या लाइक चार्जेस होते हैं, सिमिलर चार्जेस होते हैं, तो आप इनके दरमियान हमेशा क्या देखोगे, रिपल्सिव फोर्स देखोगे या रिपल्जन फोर्स देखोगे। तो याद रखिएगा, जब सिमिलर चार्जेस की बात की जाती है तो इनके दरमियान जो फोर्स होगी वो कौन सी होगी, रिपल्सिव, ठीक है। और जहां पर चाहे सिमिलर चार्जेस फिर वो पॉजिटिव पॉजिटिव हो या फिर नेगेटिव नेगेटिव हो, तो इस इन दोनों के दरमियान भी कौन सी फोर्स होगी? रिपल्सिव, ठीक है, रिपल्सिव या फिर रिपल्जन फोर्स भी कह सकते हैं इसको, ठीक है। अनदर ऑप्शन हमारे पास क्या हो सकता है, एक और चीज ये हो सकती है कि जब दो डिसिमिलर चार्जेस हो जाएं, पहले पॉजिटिव ले लो या पहले नेगेटिव, और उसके कंपैरेटिवली साथ में उसके नेगेटिव चार्ज ले लो। अब यहां पर दो डिसिमिलर चार्जेस हैं या अनलाइक चार्जेस हैं, तो इनके दरमियान जो फोर्स होगी वो कौन सी होगी? अट्रैक्टिव होगी। तो यहां पर मैं लिख लेता हूं कि यहां पर हमने ये देखा कि सिमिलर चार्जेस एक दूसरे को रिपेल करते हैं, ठीक है, रिपेल करते हैं, ठीक है। और जहां पर ये लिख लेता हूं रिपेल ईच अदर, और dissimilar charges, dissimilar charges attract each other, attract each other, ठीक है। इसे हम एक और नाम भी दे सकते हैं जिसे मैंने कहा था कि लाइक चार्जेस, यानी एक जैसे, लाइक चार्जेस, और इसे हम क्या नाम दे सकते हैं? अनलाइक चार्जेस, ठीक है, अनलाइक चार्जेस। तो याद रखिएगा बेटा, डिसिमिलर यानी अनलाइक, सिमिलर मतलब लाइक चार्जेस। तो ये था हमारा एक छोटा सा इंट्रोडक्शन जो कि चैप्टर नंबर 12 को लेकर था। और अब हम जब चैप्टर की शुरुआत करेंगे तो मज़ा आएगा इंशाल्लाह, क्योंकि एग्जैक्टली जब हम बात करते हैं Electrostatic की तो पहले हमें पता होना चाहिए कि चार्ज क्या होता है, चार्ज इटसेल्फ कैसे डिफाइन किया जाएगा, और अगर कोई एमसीक्यूज बनकर आ भी जाता है तो आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होगी, क्योंकि आपको बेसिक चीज़ें पता हैं कि चार्जेस कितनी टाइप्स की हो सकती हैं। यही जब चार्जेस एक ही मीडियम पर हों, जहां दोनों चार्जेस सिमिलर हों तो इनके दरमियान हमेशा रिपल्सिव फोर्स, और जहां पर दोनों चार्जेस डिसिमिलर हों या अनलाइक फोर्सेस अनलाइक हों तो ये एक दूसरे को हमेशा अट्रैक्ट करती हैं। तो एग्जैक्टली हम अपने lecture को यहीं पर इख्तिताम करते हैं। थैंक यू सो मच। जल्द मुलाकात होती है begin then के प्लेटफॉर्म से। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।